नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गौरब और आप देख रहे हैं मार्केट रिपोर्ट आईए बात करते हैं कौपर MCX की दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन के सामने कौपर MCX का चार्ट है जिसमें मैंने 5 मिनट के टाइम फ्रेम को लगाय हुआ है और इसमें जिस तरीके की मुवमेंट लास्ट रिडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ़ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे के आने वाले टाइम में आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल है जो कॉपर में सपोर्ट और रास्टरंस का काम करेंगे और उन्हें देखते वे हमारा आगे का क्या view है क्या हमें buying करनी चाहिए selling करनी चाहिए या थोड़ा सा wait करना चाहिए किसी भी trade में enter करने से पहले तो आईए शुरू करते हैं 5 मिनट के time frame पे copper mcx का chart दोस्तों last trading session की अगर हम सिर्फ बात करें तो market में gap down opening गोई और prices वहाँ से नीचे आने शुरू हो गए नीचे एक price 770 के just नीचे इसने एक support लिया चोटा सा market में एक अच्छी recovery है prices उपर गए वहाँ से फिर market में एक consolidation का pattern continue रहा जिसमें थोड़ी सी और strength market ने दिखाए 781 point something का कुछ high लगा के prices जो थे वो उसी range में आके trade करने लगे जिसमें वो most of the time trade कर रहे थे इस चीज़ को हम किस तरीके से समझ सकते हैं उसको लेकर अभी हम आगे discuss करेंगे पर यहाँ पर जिस तरीके का trend हमें देखने को मिला एक चीज़ थी कि market उपर गया वहाँ से भी थोड़ा सा correction देखने को मिली नीचे एक support देखने को मिला और market ने बीच में अपने आपको थोड़ा सा hold करके रखा थोड़ा सा आगे चलते हैं 15 मिनट के time frame पे यहाँ दोस्तों जिस तरीके का हम trend देख रहे हैं prices में एक strength बनी हुई थी 800 के आसपास market ने काफे strongly अपने आपको hold करने की कोशिश की हुई थी वहाँ से gap down opening prices नीचे और gap down opening prices और नीचे अपने आपको hold करने लग गए यह वो range है जो अपने highest price से market में करीब 40-45 रुपे की एक correction और रड़ी आ चुकी है देखे 770 से अगर हम 812 के आसपास मेरे कहल से कुछ हाई था तो 40 प्लस रुपे की एक correction हम अल्रेड़ी देख चुके हैं copper में जो market में copper में 40 रुपे की एक range बहुत बड़ी मानी जाती है पर जिस तरीके का एक volatile कह सकते हैं या फिर एक movement चल रही है copper में उसे देखते हुए यह range कोई अभी इतनी बड़ी हमें नजर नहीं आ दी जब market थोड़ा से stable होना शुरू हो जाएगा तब यही range हमें काफी जादा बड़ी लग रही होगी पर फिलहाल के लिए market में correction हमें देखने को मिली है और यह correction तब आये जब copper ने अपनी उन उचाईयों को छुआ हुआ था जिसकी हम सिर्फ expectation कर सकते थे कि यहां तक के prices भी कभी देखने को मिलेंगे तो थोड़ा सा हम और आगे चलते हैं एक घंटे के time frame पे वहां देखते हैं किस तरीके का view हमें नजर आ रहा है यहां पर अगर हम बात करें तो copper में एक consolidation prices यहां से धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश फिर वहां से correction correction जो हो अभी तक continue है 773 के price market अभी दिखा रहा है हमें charts पे और ऊपर से लेकर यह नीचे तक काफी अच्छी correction देख रहे हैं और important चीज़ यहां पर क्या है वो यह है कि market उपर से जो correct हुआ है उसमें market नीचे के level को hold किया हुआ है ऐसा नहीं है कि market में यहां से एक upside moment आ गई और बीच में कहीं पर अपने आपको hold कर रहा है जो correction आई है उस correction के lowest part पर market ने अपने आपको hold किया हुआ है यह सबसे ज़्यादा important चीज़ है जो copper में हमें नज़र आ रही है आगे का view और थोड़ा सा लेते हैं देखते हैं market में किस तरीके का हमें view नज़र आ रहा है चार घंटे के time frame पर अगर हम बात करें तो copper में एक strong consolidation part जो continue था 680 से 60 रूपीज के बीच में यहां से थोड़ी strength बननी शुरू हुई देखिए उन दिनों भी copper में यह expectation नहीं थी कि यह high price break करेगा पर जिस तरीके से इसने वापस 700 के आसपास के prices को touch करने की कोशिश करी वहां पर कुछ ऐसे sign आने लग गए थे जो downside को खत्म करते वे नजर आ रहे थे और upside के एक part को चूने की कोशिश कर रहे थे पर वहां से एक strength जो थी वो बनी रही और market में उपर के prices को touch करके और फिलाल हम देख रहे हैं correction हमें देखने को मिल रही है देखिए यहां पर अब कुछ traders ऐसे हैं जो intraday में trade करते हैं कुछ ऐसे हैं जो positional trade करते हैं कुछ ऐसे हैं जो trade intraday करते हैं पर उनका automatically जो trade है वो positional में convert हो जाता है reason being के वो अपनी position को hold कर लेते हैं और hold कप करते हैं जब obviously उन्हें loss हो रहा होता है profit में कोई trader अपनी position को hold करने की कोशिश भी नहीं करता ना उस strategy को follow करने की कोशिश करता है जो उसे सबसे ज़्यादा benefit दे सकती है पर यहां पर कई trader ने short position को hold किया अब कुछ ऐसे हैं उसमें जो बिल्कुल exhaust हो चुके हैं अपने पैसे को लेके खत्म हो चुके हैं अपने एक उमीद को लेके खत्म हो चुके हैं और corporate ने उस price को break कर दिया जो वो सोच भी नहीं सकते थे 800 break हो गया market में लगातारेक तेजी है prices कहां जा रहे हैं क्या वो गिरेंगे भी या नहीं गिरेंगे पर जिस दिन 800 को break किया market ने उसी दिन से एक correction दिखानी शुरू कर दी और अभी हमारे सामने 773.25 का एक price है देखे दोस्तों हमारे पास बहुत कम time पे ऐसे हमें एक opportunity मिलती है जिसे हम end cash कर सकते हैं यहां पर मैं आपसे यह कहना चाहूँगा यह एक part आया था जो market में थोड़ा सा इस चीज़ को बहुत strongly ने confirm नहीं करा था पर यह थोड़े से sign थे यह उमीदे थी कि इस part के बाद market correct होना शुरू कर देगा ठीक है जिनोंने भी इस consolidation part में selling की होगी और अभी तक hold किया हुआ है देखिए यहां पर आपका money management काम आता है आपको पता होगा कि आपने उसे यहां तक hold करके देखा है या नहीं देखा है अगर देखा है और थोड़ा सा backup आपके पास अभी भी है तो जिस तरीके के scenario आप copper में बने हुए हैं मैं यह recommend करना चाहूँगा कि आप fresh trade को यह ले सकते हैं इस range के बीच में जिसका stop loss आप इसका highest level पे लगा के रखें देखिए आप अगर थोड़ा साइसे पोजिशनल ले के चलेंगे तो एक bumper profit आप ध्यान दीजिए bumper profit आपको मिल सकता है तो इस तरीके का एक scenario copper में अभी बनता हूँ नजर आ रहा है यह चीज़े एकदम से develop नहीं होती charts पे कि आपने कोई short sell किया और एकदम से आपको 50-60 रुपय कॉपर में prices आपको नीचे मिल जाएंगे जो long position holder होंगे कोई तो हुआ जो market को यहां तक लेगी है वो बहुत बड़े player हो सकते हैं या फिर वो हो सकते हैं जिनें यह उमीद है कि prices जो है वो 800 के level को touch करेंगे वो जो भी हो पर prices जो है वो धिरे धिरे उपा जा रहे थे और कई trader वाकई में ऐसे होंगे जो market players होते हैं उन्होंने copper में इस तरीके की holding बनाई होगी कि 800 के prices पे ही उन्होंने लगबग exit किया होगा मतलब हर तरीके के trader है वो उनकी गिंती 1% में भले हो पर वो trader होंगे और वो वही होते हैं जो आपके loss को अपने profit में convert करना जानते हैं ठीक है तो अभी अगर आपके पास कोई opportunity है ऐसी तो आपको उसे end cash करना चाहिए provided कि आपका money management ठीक होना चाहिए कहीं ऐसा ना हो कि आप market में 2-3 दिन आपने कुछ ऐसे देख लिए कि prices तो नीचे आई नी रहे और फिर आप ये सोचने लगे कि मुझे अब इस trade में नहीं रहना इस strategy पे एक बार और भी थोड़ा सा discuss कर लेंगे थोड़ा सा और आगे चलते हैं daily charts पे वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का view हमें नज़र आ रहा है यहाँ पर अगर हम बात करें तो copper में जिस तरीके का trend बना हुआ है continuously एक uptrend हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पर market ने ये correction दिखाई थी जिसमें कई indication ऐसे आने शुरू हो गए थे कि market में एक selling का phase बनना शुरू हो गया है पर देखे अगर आप इस किसी point पे अगर आप फसे हो तो वो sensible है उसका reason यह है कि charts पे एक indication ऐसे आने शुरू हो गए थे कि market में एक selling नजर आ रही है prices जो नीचे की तरफ जा रहे है और technical charts पे भी बहुत सारे strong indication selling के आ गए थे पर strength इतनी थी कि सारी की सारी बेकार हो गई और market ने एक और wave बनाई जो हम second, third कोई भी wave कह लिए जी इसे coronavirus की तरह तो उसने उपर ले जाकर 800 के price को touch किया हमारे पास यहां पर इसी लिए मैं कहता हूँ कि हमारा fund management कैसा है वो बहुत important role play करता है हमारे किसी भी trading strategy में यहां पर यह example है अगर आपके पास 100 रुपे थे तो आपने 20 या 30 रुपे का ही margin use किया इस पहली wave में ठीक है market उपर गया हमारे पास second chance है अब यहां पर इसे बेचने का तो यहां पर 20 से 30 रुपे और हम utilize कर सकते हैं यहां पर ठीक है पहली चीज़ के उसका benefit यह होगा कि हमारा average जो है वो यहां कहीं पर आजाएगा 720 के किसी भी point पर मान लीजिए या average को count नी मत कीजिए average को हम separate रखेंगे हम अपना individual trade लेके चलेंगे दोनों को तो दूसरा हमने यहां sell किया इस point पर यह second time हम यह देख रहे हैं कि market में selling के indication हमें charts पर नजर आ रहे हैं तो वो हमारा एक additional benefit है अब यहां पर यही चीज़ आती है कि आपकी strategy क्या थी आप कितना जितने भी traders हैं जो मुझे टेलिग्राम पर contact करते हैं या मुझे से बात करते हैं उस में से मैं अभी तक आप यकिन मानिये अभी तक मैं किसी ऐसे trader से नहीं मिला जो बहुत अच्छे से अपनी strategy को maintain करके चलता हो 10 लाख रुपए हैं तो वो चाहते हैं कि 10 के 10 लाख एक बार में utilize करें और उसमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो डबबा ट्रेडिंग में believe करते हैं देखें डबबा ट्रेडिंग में आप इसलिए हैं क्योंकि आपको exposure जादा चाहिए आपको बिना कुछ लगाए कमाने की उमीद है ये आपकी पहली सोच ही गलत है आप 10,000 रुपए लगाओ पर आप trade वो करो जिसमें आप 10,000 में से 2,000 रुपए यूज़ कर रहे हो तो वो एक चीज है जो आपको थोड़ा सा manage करनी होगी थोड़ा सा अब यहां पर हम देख रहे हैं कि market में correction बनती हुई थोड़ी सी हमें नज़र आ लिए weekly charts पे और नज़र डालते हैं weekly charts पे अब अगर हम देखें तो यहां पर यह जो हमें consolidation नज़र आ था पहले red color में close हुई है और open हुई थी open के बाद 800 के काफी उपर तक गई closing जब हो बिलकुल lowest point पे हो रही है देखिए बहुत strong sign है market में reversal का copper में reversal का यहां पर sell करना sell करके hold रखना यह हमारे लिए एक बहुत अच्छी opportunity है copper के case में तो अभी market में अगर कोई भी uptrend बनना है तो market at least मैं समझता हूँ कि कम से कम 2-3 महीने consolidation phase में लगाएगा अगर बहुत ही strong view है copper के उपर जाने का तो 2-3 महीने consolidation phase में लगेंगे जिसमें आपको अच्छा price मिलेगा और बहुत अच्छा price भी मिलेगा ठीक है तो वापस चलते हैं एक घंटे के time frame पे थोड़ा साम levels को discuss कर लेते हैं levels से जादा यहाँ पर आपकी strategy matter करेगी levels इसलिए बहुत strong नहीं बता सकता है क्योंकि अभी Monday की opening कैसी होगी और दूसरी चीज़ copper ने intraday charts पे एक support लिया हुआ है उमीद यह कर रहा हुँ है कि शायद Monday का जो trading session है वो positive रह सकता है इसकी possibility है possibility वो कब तक है जब तक market में 770 exact इसी price के नीचे copper अपने आपको hold करने की कोशिश नहीं करती है अगर 770 के नीचे prices hold होते हैं तो थोड़ा सा selling pressure और build up हो सकता है otherwise market में यहां से थोड़ा support लेने के chances है जिसमें उपर में 785 से 790 के बीच में एक अच्छा price है हमारे sell करने के लिए short position को build up करने के लिए तो उसे हम ignore ना करें तो ज़्यादा अच्छा है वहाँ पर हम यह देख सकते हैं कि कब market जो है एक और plus point हो जाएगा तो यहां पर हम किस तरीके से trade कर सकते हैं देखिए trade आप कहीं भी ले लिजिए 785 पे और 90 पे इस position को अगर आप hold करते हैं और 770 break हो जाता है तो आप उस zone में enter कर जाते हैं जहां पर आपके पास यह option है कि अब आपको यह trade किस तरीके से play करना है आपने एक trade ले लिया कहां exit करना है partial exit करना है completely exit करना है stop loss trail करते चलना है वो फिर सारे के सारी चीज़े आपके हाथ में होगी तो ऐसे trade बहुत कम मिल पाते हैं तो copper में overall look negative है पर फिर भी market में Monday को तो थोड़ा opening पे भी depend करेगा opening कहां होंती है कि market में एक upside movement हमें देखने को मिल सकती है upside movement या फिर market अपने आपको थोड़ा सा एक range में hold करने की कोशिश कर सकता है और उपर में अगर हम level की बात करें तो उपर में एक level है 809 जब तक अब ये break नहीं होता फिलाल ये level temporary है Monday को ये level भी और थोड़ा सा सही position ले चुका होगा 809 है 809 के उपर जब तक market नहीं आता तब तक further upside की expectation करना वो थोड़ा सा गलत रहेगा downside में 770 इसके बाद एक level है 725 के around ठीक है 725 तो ये हमारे सामने ये levels हैं बहुत बड़े बड़े gap पे हैं आप थोड़ा सा ध्यान से आप trade कीजिए trade वो लीजिए देखिए copper में एक रुपे पर बहुत ज़्यादा profit या loss रहता है तो आप trade सिर्फ वही trader ले जो थोड़ा सा manage कर सकता है copper के trade को आप समझ जाएं कि इसका margin जादा रहेगा इसमें profit loss आपको जादा देखना पड़ेगा तो जहां आपका profit जादा है वहाँ पर आपका risk भी जादा है तो थोड़ा सा आप ध्यान से trade कीजिए धन्यवाद